2018 में जब रणवीर सिंह की मूवी सिम्बा में जब अजय देवगन को दिखाया गया था एंड लास्ट में जब अक्षय कुमार को टीज किया गया था, तब लगा था कि चलो राज कॉमिक्स के कैरेक्टर के ऊपर यूनिवर्स ना ही सही, पर हमें रोहित शेट्टी ने एक इंडिया का अपना खुद का कॉप यूनिवर्स दिया है। मूवी का ट्रेलर जब रिलीज हुआ तो हाइप और भी ज़्यादा बढ़ गई बिकॉज़ ट्रेलर में अजय देवगन और रणवीर सिंह को दिखाया गया था। पर फिर पूरी दुनिया में वो हुआ जिसका किसी को अंदाज़ा भी नहीं था, कोरोना वायरस का आउटब्रेक, लाखों लोगों की जान गई, नौकरियां, बिजनेस, सब कुछ जैसे ठप पड़ गया। अपने फैमिलीज के साथ जो दो घंटे थिएटर्स में जाके खुशी के पल लोग जीते थे, वो हमसे छिन गई। पर sooryavanshi ने जो दिवाली पे थिएटर्स में दस्तक दी है, जैसे सालों बाद हमें दिवाली का बख्शीश मिल गया हो। सो यस, sooryavanshi हो चुकी है रिलीज एंड मैंने तो देख लिया इस मूवी को एंड मुझे तो मेरा गिफ्ट मिल गया है दिवाली का। तो sooryavanshi मूवी के रिव्यू के बारे में बात करेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले शनि बाबा के प्रकोप से बचते हुए हेलो यूट्यूब, मेरा नाम है जयदीप राजकुमार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो मूवी के रिव्यू से पहले इसके स्टोरी को जान लो। मूवी की स्टोरी ये है कि वीर sooryavanshi जो एक एंटी टेररिज्म स्क्वाड का हेड है, उसके माँ बाप 1993 के बॉम्ब ब्लास्ट में मारे जाते हैं। सो यही बात उसको मोटिवेट करती है पुलिस ऑफिसर बनने के लिए। सो वीर sooryavanshi लश्कर के चीफ ओमर हफीज के पीछे होता है, जिसका हाथ मुंबई के 26/11 के बॉम्ब ब्लास्ट अटैक्स में होता है। कबीर श्रॉफ जो वीर sooryavanshi का सीनियर होता है, वो ये रिवील करता है कि 1993 में जब मुंबई में बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे, तब उसमें एक टन आरडीएक्स इंडिया में आया था, जिसमें से 600 किलो आज भी इंडिया में दफन है। वहीं ओमर हफीज अपने लोगों को इंडिया में भेजता है ताकि अपने लोगों से वो आरडीएक्स को निकलवा सके एंड निकलवा कर मुंबई में फिर से बॉम्ब ब्लास्ट करवा सके। तो क्या वीर sooryavanshi इस बॉम्ब ब्लास्ट को रोक पाएगा? वेल, ये जानने के लिए आपको मूवी देखना पड़ेगा। ऑनेस्टली स्पीकिंग मूवी बहुत ही दमदार था। मूवी के एक्शन सीक्वेंस, मूवी का ड्रामा, मूवी का सस्पेंस ऑसम था। मूवी के Songs एंड स्पेशली कटरीना का टिप टिप बरसा पानी भी ऑसम था। मूवी ने मुझे स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक बांध के रखा था। मूवी का एक एक सस्पेंस, एक एक रिवील ऑसम था। मूवी को रियलिस्टिक रखा गया था एंड इसके एक्शन सीन्स को परफेक्टली म्यूजिक के साथ सिंक्रोनाइज रखा गया था। बस पता नहीं क्यों मूवी का एंडिंग कुछ खास हजम नहीं हुआ। मूवी के एंडिंग में हमें अजय देवगन एंड सिम्बा के फाइटिंग सीन्स को दिखाया गया है। याद है आपको बाहुबली 2 में पूरी मूवी ने किस तरीके से आपको एंगेज रखा था एंड मूवी के ऊपर से ध्यान ही नहीं हटा। लेकिन मूवी का एंडिंग में जब ये वाला सीन आता है तो याद आता है कि यार ये तो साउथ की मूवी है। बस सेम वैसी ही फीलिंग आई sooryavanshi को देखकर। पूरी मूवी सही जा रही थी, लेकिन एंडिंग में रणवीर सिंह की ओवर एक्टिंग, अजय देवगन की one man army fight and फालतू के जोक्स एंड कॉमेडी जबरदस्ती डाल दिया गया है। देखो यार, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मूवी बेकार बनी थी, मूवी बहुत ही ज़्यादा ऑसम है and movie still highly recommended. But यार अगर आप अपने मूवी का tone realistic and serious with situational comedy डाल ही रहे हो तो एंडिंग भी वैसी रखते ना। मतलब तीन पुलिस वाले आरपीजी को डॉच करके सौ लोगों से एक ही गन के साथ सबकी माँ की आंख कर देते हैं, तो मूवी थोड़ी अटपटी लगने लग जाती है। बट वेल, सिंस ये एक फैमिली मसाला मूवी है फॉर एंटरटेनमेंट, सो इस पार्ट को एंजॉय किया जा सकता है अगर एज अ क्रिटिक्स के नज़रों से नहीं बल्कि फैमिली Entertainment की नज़रों से देखे तो। मूवी फुल्ली एंटरटेनिंग है, मूवी में इमोशनल सीन्स हैं, मूवी में सिचुएशनल कॉमेडी है एंड मूवी के गाने ऑसम हैं। मूवी के देशभक्ति वाले सीन्स को देखकर दिल में प्राउड फील होता है। सो, कुल मिलाकर मूवी एक कंप्लीट पैकेज है, Entertainment का परफेक्ट डोज है। सो यार मेरी तरफ से तो इस Film को 4 stars out of 5 stars and इस मूवी को हाईली रिकमेंड करता हूँ। ये मूवी आपके पास के थिएटर्स में रिलीज हो चुकी है एंड यह दिवाली का परफेक्ट गिफ्ट है। सो यार देर किस बात की, मूवी को देखने जाएं एंड फैमिली के साथ जाके इसको एंजॉय करें ओनली इन थिएटर्स। मूवी देखने के बाद मुझे आप सब मुझे comment सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको मूवी कैसी लगी एंड मैं पर्सनली आप सबके कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। With that being said, thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, ज्यादा ही पसंद आया तो शेयर करें एंड चैनल को तो सब्सक्राइब मार ही दें। हमारे चैनल के पेजेस को जाके फेसबुक, Instagram एंड Twitter पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। टिल then keep watching, shanibabasebache।